नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने learning platform StudY AddicteD Academy में। इस वीडियो में हम जो है Modern_Indian_History से रिलेटेड जो है बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक डिस्कस करेंगे, बुक्स एंड न्यूज़पेपर्स जो कि फेमस FreedomFighters के द्वारा ड्यूरिंग द फ्रीडम स्ट्रगल जो है चलाई गई थी, उनको हम स्टडी करेंगे, क्योंकि आगामी एग्जामिनेशन में एक पैटर्न ऐसा देखा गया है जिसमें न्यूज़पेपर और बुक्स के ऑथर से रिलेटेड जो है क्वेश्चन, अ, काफ़ी ज़्यादा जो है पूछे जा रहे हैं। तो ये जो हमारा सेकंड जो है, अ, लेक्चर रहेगा Modern_Indian_History का, और इसमें हम स्पेक्ट्रम से जो है Modern_Indian_History कवर कर रहे हैं। और ये पूरा पूरा लेक्चर ये जो हिंदी में आपको देखने को मिलेगा, और ये UPSC, State PCS as well as other state level examination जिनमें भी Modern_Indian_History पूछी जाती है उसके लिए जो है फायदेमंद ये रहेगा। तो देखिए कुछ एक, अ, बुक्स जो है, अ, ऐसी बुक्स हैं, अ, जिनसे हमें जो है हिस्ट्री के बारे में पता चलता है, और महत्वपूर्ण ये बुक्स हैं, फेमस हैं, स्पेक्ट्रम में इनको कवर किया गया है और एग्जाम में, अ, आगामी किसी भी एग्जामिनेशन में इनको, इनके बारे में पूछा जा सकता है। ऐसी एक महत्वपूर्ण बुक है आपकी एबी, अ, दुबोइस की हिंदू मैनर्स एंड कस्टम्स। तो हिंदू मैनर्स एंड कस्टम जो एबी दुबोइस की जो बुक है ये प्रोवाइड करती है कि useful information on the socio economic life of India during the period of decline of the Indian powers and rise of Britishers. तो जैसे ही एडवेंट जो है ब्रिटिशर्स का हुआ और जब ब्रिटिश, अ, पावर जो है राइज कर रही थी और इंडियन जो रूलर्स हैं या इंडियन पावर्स जो है डिक्लाइन कर रही थी, उनका पतन हो रहा था, तो उस दौरान जो सामाजिक और जो आर्थिक जो लाइफ थी भारतीयों की, उसके बारे में एबी दुबोइस की ये जो किताब है हिंदू मैनर्स एंड कस्टम्स, ये बहुत ही अच्छी एक जो है जानकारी जो प्रोवाइड कराती है। इसके साथ साथ देखिए बहुत सारे, अ, ब्रिटिश और यूरोपियन ट्रेवलर्स थे, अ, जो कि अलग-अलग समय में भारत आए थे और इनके द्वारा भी अपनी जो, अ, ट्रैवल जो एक्सपीरियंस है, अपनी यात्रा का जो एक्सपीरियंस है वो अपनी राइटिंग्स के थ्रू जो है बताया गया है, जिससे हमें हिस्ट्री के काफ़ी वैल्यूएबल इन्फॉर्मेशन जो मिलती है। तो देखिए कुछ एक जो, अ, बहुत फेमस जो ब्रिटिश ट्रेवलर्स थे, अ, जिनके द्वारा जो है अपने ट्रैवल अकाउंट्स जो है लिखे गए थे, अपनी यात्रा का जो है एक विवरण लिखा गया था, इसमें आपके जॉर्ज फोस्टर, बेंजामिन हाइन, इस देखिए जेम्स बर्न्स। तो देखिए जेम्स बर्न्स के द्वारा लिखी गई है narrative of a visit to the court of Sindh. Alexander Burnes के द्वारा लिखी गई है travels into Bokhara. CJC Davidson के द्वारा लिखी गई है diary of the travels and adventures in upper India. John Butler के द्वारा लिखी गई है travels and adventures in the province of Assam. और कुछ एक, अ, जो है नॉन ब्रिटिश ट्रेवलर्स भी हैं जिनके द्वारा भारत के बारे में लिखा गया है, जिसमें आपके विक्टर जैक्यूमोंट, इनके द्वारा लिखा गया है letters from India describing a journey in British dominions of India, Tibet, Lahore and Kashmir during years 1828 to 29 to 1831। उसके बाद बेरन चार्ल्स हैं, इनके द्वारा लिखी गया है आपका travels in Kashmir and the Punjab.
बहुत से न्यूज़पेपर और जर्नल्स भी हैं, समाचार पत्र जो है काफ़ी महत्वपूर्ण है। तो देखिए पहला जो अटेम्प्ट था भारत में समाचार पत्रों को पब्लिश करने का, ये जो डिसग्रंटल जो एम्प्लॉयज जो थे इंग्लिश ईस्ट इंडिया कंपनी के, जो कि इंग्लिश ईस्ट इंडिया कंपनी में कार्य करते थे और उनके जो मेल प्रैक्टिसेस हैं, जो कार्यकारिणी है, जो मेल प्रैक्टिसेस जो है ईस्ट इंडिया कंपनी जो है भारत में करती थी, उसको एक्सपोज करना ये चाहते थे। इसके लिए इन्होंने जो है अर्ली अटेम्प्ट्स किए थे न्यूज़पेपर को पब्लिश करने के लिए, क्योंकि देखिए जो कंपनी के जो एम्प्लॉयज थे वो कंपनी में काम करने के, के साथ साथ जो है करप्शन भी करते थे, मेल प्रैक्टिसेस भी उनकी थी और इसके साथ साथ वो जो है प्राइवेट ट्रेड भी जो करते थे, निजी व्यापार भी करते थे। सतारह सौ अस्सी में देखिए भारत में पहला समाचार पत्र, पहला न्यूज़पेपर जो है जेम्स अगस्टस हिके के द्वारा जो पब्लिश किया जाता है, जिसका नाम था आपका दी बंगाल गजट, बहुत बार आपने इसका नाम सुना होगा, और दी कोलकाता जनरल एडवर्टाइजर। और देखिए जेम्स अगस्टस हिके की जो प्रेस थी इसको दो सालों में ही जो है जब्त कर दिया गया, क्योंकि ये जो है बहुत आउटस्पोकन जो है क्रिटिसिज्म जो है गवर्नमेंट ऑफिशियल्स का करते थे, काफी ज्यादा आलोचना जो है आ, सरकारी जो ऑफिशियल्स हैं उनकी करते थे। तो दो साल में ही इनका न्यूज़पेपर सीज कर दिया गया था। तो काफी महत्वपूर्ण ये जानकारी एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से आपने जरूर याद रखना है कि सतारह सौ अस्सी में जेम अगस्टस हिके के द्वारा दी बंगाल गजट और दी कोलकाता जनरल एडवर्टाइजर भारत का पहला जो न्यूज़पेपर ये शुरू किया गया था। इसके साथ भारत में इसके बाद देखिए कोलकाता गजट सतारह सौ चौरासी में पब्लिश हुआ, मद्रास कोरियर सतारह सौ अठासी और बॉम्बे हेराल्ड ये सेवनटीन एटी नाइन में जो ये पब्लिश हुआ। तो क्रोनोलॉजी भी इनकी जो आपसे एग्जामिनेशन में पूछी जा सकती है। और देखिए बहुत ही एक रोमांचक एक बात यह है कि नियरली जो वन बाई थर्ड है, लगभग तैतीस परसेंट, लगभग जो तैतीस परसेंट जो फाउंडिंग जो फादर थे इंडियन नेशनल कांग्रेस के, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के जो शुरुआती जो फाउंडर्स थे, जो शुरुआती जो संस्थापक थे, उसमें लगभग वन बाई थर्ड या तैतीस परसेंट जो आपके जर्नलिस्ट ही थे, पत्र, पत्रकार ही थे। और देखिए इंडियन नेशनल कांग्रेस अठारह सौ पचासी में बनी थी, ए ओ ह्यूम के द्वारा ये जो है बनाई गई थी। आगामी लेक्चर में हम डीपली इसके बारे में जो डिस्कस करेंगे। कुछ एक और महत्वपूर्ण न्यूज़पेपर है जैसे कि the Hindu and the Swadeshi Mitran, ये जो है आपके जी सुब्रमण्यम अय्यर का न्यूज़पेपर था। इसके साथ साथ अगर हम बात करें केसरी एंड मराठा, ये बाल गंगाधर तिलक का न्यूज़पेपर था। केसरी जो न्यूज़पेपर था ये मराठा लैंग्वेज, मराठी लैंग्वेज में था और मराठा जो न्यूज़पेपर है इनका इंग्लिश लैंग्वेज में था। इसके साथ बंगाली न्यूज़पेपर था आपका सुरेंद्रनाथ बनर्जी का। अमृता बाजार पत्रिका आपका शिशिर कुमार घोष और मोतीलाल घोष का था। और जब अठारह सौ अठहत्तर में लॉर्ड लिटन के द्वारा वर्नाकुलर प्रेस एक्ट लाया गया तो उस एक्ट से बचने के लिए अमृता बाजार पत्रिका जो है रातों रात जो है इंग्लिश में जो है न्यूज़पेपर में कन्वर्ट हो गया था। इसके साथ सुधारक जो है न्यूज़पेपर है गोपाल गणेश अग्रकर का और हितावाड़ा न्यूज़पेपर आपके गोपाल कृष्ण गोखले जी का। इंडियन मिरर जो है पब्लिश हुआ था कोलकाता में, वेस्ट बंगाल में, और इसको शुरू किया था देवेंद्रनाथ टैगोर ने अठारह सौ बासठ में और ये इंग्लिश लैंग्वेज का न्यूज़पेपर था। बाद में इसको केशव चंद्र सेन जी के द्वारा जो है ऑन कर लिया गया था और मनमोहन घोष जो है इसके वन ऑफ द एडिटर्स हैं। वॉइस ऑफ इंडिया देखिए बहुत ही महत्वपूर्ण न्यूज़पेपर है, ये तो आपने मेमोराइज कर लेना, इसको आप रट्टा भी लगा सकते हैं, काफी महत्वपूर्ण न्यूज़पेपर है, बार बार आपने इसको मेमोराइज करके अपने परमानेंट मेमोरी में सेव करना है। वॉइस ऑफ इंडिया जो दादा भाई नौरोजी जी का जो न्यूज़पेपर है और रुस्त गुफ्तगूर और poverty and un British rule in India, ये महत्वपूर्ण किताब है दादा भाई नौरोजी की। और जो इकोनॉमिक जो ड्रेन जो थियरी है उसको इनके द्वारा ही डेवलप किया गया था कि जो ब्रिटिशर्स हैं ये इकोनॉमिक एक्सप्लॉयटेशन जो है इंडिया की कर रहे हैं, यहाँ से रॉ मटेरियल जो एक्सपोर्ट कर रहे हैं और उसी रॉ मटेरियल से बने हुए मटेरियल जो है भारत में जो है फिर इंपोर्ट करा रहे हैं और भारत जो है नेट एक्सपोर्टर बन रहा है रॉ मटेरियल्स का और नेट इंपोर्टर बन रहा है उन्हीं रॉ मटेरियल से बने हुए फिनिश्ड गुड्स का जो ब्रिटेन से जो आ रहे हैं। तो इस तरह से इकोनॉमिक ड्रेन थ्योरी दादा भाई नौरोजी के द्वारा सबसे पहले दी गई थी और अन ब्रिटिश जो वर्ड है इनके द्वारा जो है यूज किया गया था अपनी book poverty and un British rule in India में। हिंदुस्तान और एडवोकेट जो न्यूज़पेपर है ये जीपी वर्मा जी के न्यूज़पेपर हैं। अठारह सौ सत्तर में शशिपाड़ा बनर्जी के द्वारा न्यूज़पेपर स्टार्ट किया गया था भारत श्रमजीवी। अठारह सौ अस्सी में नरेन मेघाजी लोकांडे जी के द्वारा न्यूज़पेपर स्टार्ट किया गया था दीनबंधु। द ट्रिब्यून और अकबर एम जो न्यूज़पेपर पंजाब में थे। हिंदू प्रकाश और ध्यान प्रकाश काल ये और गुजराती ये बॉम्बे में थे न्यूज़पेपर। सोम प्रकाश बांगा निवासी साधानी ये बंगाल में थे। इस अगर हम बात करें तो नेटिव ओपिनियन जो न्यूज़पेपर है ये विश्वनाथ नारायण मांडलिक जी का था। स्वदेश वाहिनी न्यूज़पेपर के राम कृष्णा पिल्लाई का था। इंडियन गजट सतारह सौ सतासी में जो है कोलकाता में हेनरी लुइस विवान डिरोजिओ के द्वारा शुरू किया गया था। और देखिए हेनरी विवान डिरोजिओ का नाम यंग बंगाल मूवमेंट से रिलेटेड जो है जुड़ा है, इनके द्वारा यंग बंगाल मूवमेंट से शुरू की गई थी। आगामी इलेक्शन में इनको जरूर डिस्कस करेंगे। इसके साथ अगर बात करें तो राजा राममोहन राय के द्वारा अठारह सौ बासी में पहला पर्शियन फारसी भाषा का न्यूज़पेपर जो है मृत्यु लोक जो है भारत में शुरू किया गया था। उसके साथ अगर हम बात करें बांगा दूता, या तो बांगा दूता देखिए फोर लैंग्वेज एक न्यूज़पेपर था, इंग्लिश, बंगाली, पर्शियन और हिंदी में, जो कि अठारह सौ बाईस में कोलकाता में राजा राममोहन राय के द्वारा जो शुरू किया गया था और द्वारकानाथ टैगोर जी के द्वारा। बॉम्बे टाइम्स की अगर बात करें तो बॉम्बे टाइम्स देखिए अठारह सौ अठतीस में बॉम्बे में जो है रॉबर्ट नाइट ने इसकी फाउंडेशन रखी थी और इसको थॉमस बेनेट के द्वारा शुरू किया गया था। और बॉम्बे टाइम्स अठारह सौ इकसठ से अब हम इसको टाइम्स ऑफ इंडिया के रूप में जो है देखते हैं। टाइम्स ऑफ इंडिया न्यूज़पेपर आप में से बहुतों ने पढ़ा होगा या पढ़ते होंगे। और देखिए कुछ जो हमारे जो भारतीय जो नेशनलिस्ट थे, भारतीय राष्ट्रवादी जो थे और जो रेवोल्यूशनरी जो क्रांतिकारी थे, तो भारतीय राष्ट्रवादी और क्रांतिकारी जो फॉरेन कंट्रीज में रहते थे, विदेशों में रहते थे, इनके द्वारा भी कुछ एक न्यूज़पेपर जो है पत्र, समाचार पत्र और जर्नल जो पब्लिश किए गए ताकि ये जो है इन्फ्यूज कर सकें feeling of nationalism among the Indians living abroad, यानी कि जो भी भारतीय या भारतीय मूल के जो लोग हैं जो कि विदेशों में रहते हैं उनके अंदर राष्ट्रवाद की भावना को पैदा करने के लिए इनके द्वारा न्यूज़पेपर चलाए गए। तो इनमें बहुत ही महत्वपूर्ण आपके न्यूज़पेपर हैं आपके इंडियन सोशोलॉजिस्ट। तो इंडियन सोशोलॉजिस्ट जो न्यूज़पेपर है ये लंदन में श्यामाजी कृष्णा वर्मा जी के द्वारा चलाया गया था। वंदे मातरम पेरिस में मैडम कामा जी के द्वारा, तलवार बर्लिन में वीरेंद्रनाथ चट्टोपाध्याय जी के द्वारा और गद्दर सैन फ्रांसिस्को में लाला हरदयाल जी के द्वारा। और देखिए मनीलाल डॉक्टर ने मॉरिशस में इंडेंचर्ड लेबर के अगेंस्ट काफी ज्यादा जो वर्क किया था। तो मनीलाल डॉक्टर के द्वारा जो हिंदुस्तानी न्यूज़पेपर मॉरिशस में चलाया गया था। और एक न्यूज़पेपर था आपका इंडियन सेटलर, ये न्यूज़पेपर जो है फिजी में था।
इसके साथ साथ बांगा दर्शना अठारह में न्यूज़पेपर चलाया गया था आपके बंकिम चंद्र चैटर्जी जी के द्वारा। इंडियन स्टेट्समैन अठारह में कोलकाता में रॉबर्ट नाइट के द्वारा चलाया गया था। और ट्रिब्यून बहुत ही महत्वपूर्ण न्यूज़पेपर है 1811 में लाहौर में दयाल सिंह मजीठिया जी के द्वारा ये चलाया गया था। पारिदर्शक जो आपका अठारह में बिपिन चंद्र पाल बॉम्बे क्रॉनिकल उन्नीस में फिरोज शाह मेहता के द्वारा बॉम्बे में चलाया गया था। हिंदू पैट्रियट अठारह में कोलकाता में गिरीश चंद्र घोष के द्वारा चलाया गया था और हरीश चंद्र मुखर्जी जो इसके वन ऑफ़ द एडिटर थे। हिंदुस्तान टाइम्स देखिए 1920 में दिल्ली में के एम पनिकर जी के द्वारा चलाया गया था। इसके साथ साथ कुड़ी राशु की अगर हम बात करें तो ये 1910 में ईवी रामास्वामी नायकर जी के द्वारा चलाया गया था और जो सेल्फ रिस्पेक्ट जो मूवमेंट है उसको ईवी रामास्वामी नायकर जी के द्वारा शुरू किया गया था। आगामी लेक्चर में इसको डिस्कस करेंगे तो ध्यान रखना हमने कुड़ी राशु ये 1910 में ईवी रामास्वामी नायकर जी के द्वारा चलाया गया था और नेशनल हेराल्ड ये जो न्यूज़पेपर उन्नीस सौ में जवाहरलाल नेहरू के द्वारा शुरू किया गया था। इसके साथ देखिए कुछ क्रिएटिव लिटरेचर भी है जिनसे हमें हिस्ट्री की वैल्यूएबल जानकारी मिलती है। तो क्रिएटिव लिटरेचर लिटरेचर की अगर बात करें, नोवेल हम काफ़ी ज़्यादा पढ़ते हैं तो मोस्ट जो सिग्निफिकेंट जो आउटकम थी इंडो यूरोपियन कॉन्टैक्ट की, ये नोवेल थे जो कि इमर्ज हुए थे later half of the nineteen century में। तो सबसे महत्वपूर्ण ये आउटकम थी, परिणाम था भारत और जो यूरोपियन के जो कॉन्टैक्ट आया उस दौरान, तो इससे नोवेल जो है आपके उभरे। और देखिए later half of the nineteen century, nineteen century का मतलब है जो पीरियड आपका अठारह सौ से उन्नीस सौ तक का जो पीरियड रहा उसको हम नाइनटीन जो है आपकी सेंचुरी बोल देंगे। तो लेटर हाफ़ मतलब अठारह सौ पचास से आगे वाला जो समय था अठारह सौ इक्यावन से उन्नीस सौ तक, वो लेटर हाफ़ आपकी हो जाएगी एट नाइनटीन सेंचुरी की। तो उस दौरान जो है नोबल हमारी इमर्ज हुए। तो one one of the first जो इंपॉर्टेंट जो राइटर थे, महत्वपूर्ण जो लेखक थे इस पीरियड के, वो थे आपके बंकिम चंद्र चैटर्जी। तो अठारह सौ अठतीस से अठारह सौ चौरानवे तक का इनका जो है जीवन रहा। तो इनके नोबल थे आपके ज़्यादातर इनके जो है इतिहास के ऊपर नोबल्स रहते थे। बेस्ट अमंग देम इनका आनंद मठ है जो कि इनके द्वारा अठारह सौ बासी में जो है लिखा गया था। और इसमें इसी से ही हमने वंदे मातरम जो लिरिक है ये लिए हुए हैं जो कि नेशनल सॉन्ग है इंडिया का। इसमें जो आनंद मठ है इसमें इन्होंने संन्यासी रिवोल्ट जो अठारह साठ का इसमें इसके द्वारा बताया था, ये सन्यासियों के द्वारा एक आंदोलन जो है किया गया था। इसके साथ साथ इनका लास्ट नोबल था आपका राजा सिम्हा। इच्छाराम सूर्यराम देसाई की अगर हम बात करें अठारह सौ तिरपन से उन्नीस सौ बारह तक इनका जीवन रहा। ये फाइन स्कॉलर थे आपके मेडिवल गुजराती लिटरेचर के, गुजरात साहित्य ये लिखते थे। तो इतिहास का ये गुजरात साहित्य लिखते थे। इनका पहला नोबल आपका हिंद ने ब्रिटानिका। इसके बाद तमिल राइटर हैं कुछ एक गिरजा देवी एंड रामातीर्था थमाल। तो इनके द्वारा देखिए गिरजा देवी जी के द्वारा लिखा हुआ है मोहनरा रजानी 1931 और रामातीर्था थमाल के द्वारा लिखा हुआ है दास्यकालीन मोसावलाई 1936 में। इसके बाद जीवी कृष्णा राव जो जो है आपके तेलुगु के एक राइटर थे, इनके द्वारा किलू बोमालू जो है पपेट्स पपेट्स होती हैं आपकी जो कठपुतलियां होती हैं, उन्नीस सौ छप्पन में इनके द्वारा लिखा गया था। उसके साथ साथ अगर बात करें वैकोम मोहम्मद बशीर, तो उन्नीस सौ दस से उन्नीस सौ तक इनका जीवन रहा। तो ये भी काफ़ी फ़ेमस जो है राइटर थे। मलयालम के, मलयालम भाषा में के लेखक थे। इनका फ़ेमस नोबल आपका बाल्यकला सखी। तो बाल्यकला सखी एक चाइल्डहुड फ्रेंड्स उन्नीस सौ चौतालीस इनके द्वारा लिखा गया है। ये एक काफ़ी भयानक एक कहानी है आपके प्यार की।
और थकाजी शिवा शंकरा की अगर हम बात करें पिलाई की तो इन ये जो है मलयालम के ये जो है राइटर थे, इनके द्वारा टोटी उड़े माखन सन्स ऑफ़ स्कैवेंजर 1948 में लिखा गया था। इसके साथ साथ चैमीन सिम्प्स उन्नीस सौ छप्पन में द्वारा लिखा गया था। पेंटिंग्स की अगर बात करें तो देखिए कंपनी की जो पेंटिंग्स है, कंपनी की जो चित्रकला है, उसको पटना कलम भी बोलते हैं। ये under the patronage of East India Company जो इमर्ज हुई थी। और कुछ एक जो पेंटिंग्स है, ये जो है ब्रिटिशर्स के द्वारा जो है बनाई जाती थी, कंपनी के द्वारा बनाई जाती थी, ताकि ये यादगार बना सके उन सभी ब्रिटिश हीरोज को जिनके द्वारा अच्छा कार्य जो है ब्रिटिश रूल को भारत में प्रोटेक्ट करने के लिए जो किया गया था। इसी इसी तरह की एक जो पेंटिंग है, एक चित्रकला है आपकी लीफ ऑफ़ लखनऊ। तो लीफ ऑफ़ लखनऊ को पेंटेड किया गया बाई थॉमस जॉन्स बार्कर द्वारा अठारह में। इसके बाद अनदर पेंटिंग आपकी इन मेमोरियम इन मेमोरियम को जो जोसेफ नोएल पैटर्न पैटर्न के द्वारा जो है पेंटेड किया गया है। और ये जो अठारह के रिवोल्ट के जो दो साल जो ये डिपिक्ट करती है। और कुछ एक इंडियन आर्टिस्ट भी हैं जिनके द्वारा काफ़ी अच्छी पेंटिंग्स बनाई गई, जिसमें नंदलाल बोस, राजा रवि वर्मा है। और बंगाल स्कूल ऑफ़ पेंटिंग जो है, बंगाल स्कूल जो है चित्रकला का, उसमें रविंद्रनाथ टैगोर जो कि नेफ्यू रविंद्रनाथ टैगोर, इनका महत्वपूर्ण योगदान है। ईवी हेवल ये भी कोलकाता स्कूल या बंगाल स्कूल ऑफ़ पेंटिंग से जुड़े थे। इसके साथ साथ आनंदा कैंतीस कुमार स्वामी, ये भी जो है एक इंपॉर्टेंट जो आपके पेंटर थे। और देखिए जब भी हम इतिहास पढ़ते हैं तो उसमें कुछ एक अप्रोचेस दी गई होती हैं, जिसमें एक अप्रोच है आपकी कॉलोनियल अप्रोच। तो देखिए, जब भारत का इतिहास पढ़ते हैं तो उसमें एक कॉलोनियल अप्रोच भी है। कॉलोनियल अप्रोच क्या बोलती है? ये ग्लोरिफिकेशन करती है वेस्टर्न कल्चर की। तो जो जो पश्चिमी जो कल्चर था, जो संस्कृति थी, उसकी ये प्रशंसा करती है और ये बोलती है कि जो भारतीय थे, ये अनसिविलाइज्ड थे, असभ्य थे, जबकि जो यूरोपियन थे या जो ब्रिटिशर्स थे जिनने हमारे ऊपर राज किया, वो सिविलाइज थे और उन्होंने हम भारतीयों को जो है मॉडर्न सोसाइटी में लेके आए। ये जनरली अपनी ग्लोरिफिकेशन करते हैं और जस्टिफाई करते हैं कि इनका जो रूल था भारत में वो सही था। ये कॉलोनियल अप्रोच बोलती है। ये अपने जो रूल था इनका, उसको ये जस्टिफाई करने की अप्रोच में कोशिश करते हैं। दूसरी एक अप्रोच आपको देखने को मिलेगी नेशनलिस्ट अप्रोच, जो कि हमारे राष्ट्रवादियों की अप्रोच है, जो कि बिल्कुल सही अप्रोच है, क्योंकि ब्रिटिश जो रूल था उन्होंने एक्सप्लॉयटेशन जो है भारत की की, यहाँ से इकोनॉमिक ड्रेन किया हमारे जो है यहाँ से वेल्थ या रिसोर्सेज को लेके गए, रॉ मटेरियल्स यहाँ से उन्होंने लिया और उसी रॉ मटेरियल से बनाए हुए फिनिश्ड गुड्स हमें दिए। इकोनॉमिक एक्सप्लॉयटेशन हमारी की, इकोनॉमिक ड्रेन थ्योरी जो कि हम आगामी लेक्चर में पढ़ेंगे, तो वो जो है हमारी नेशनलिस्ट अप्रोच बोलती है, वो जस्टिफाई करती है कि जो नेशनल मूवमेंट है वो जो है ब्रिटिशर्स का ही जो एक्सप्लॉयटेशन है उसी के कारण वो जो है उभरी थी। और तीसरी एक अप्रोच है आपकी मार्क्सिस्ट अप्रोच। मार्क्सिस्ट अप्रोच बोलती है कि जो आपके ब्रिटिशर्स थे या जो यूरोपियन थे और जो भारत में जो FreedomFighters थे या रूलर्स थे, इनके बीच में कंट्राडिक्शन थी। आ, तो ये इस तरह से हिस्ट्री के बारे में बताते हैं। एक सुबल्टर्न अप्रोच है जिसमें ये बोलते हैं कि जो पूरा का पूरा जो भारत का जो इतिहास है, ये जो है एक इलिस्ट बेसिस था इसमें, चाहे आप यूरोपियंस की बात करें चाहे भारतीयों की बात करें, जो इलाइट जो तबका था, जो मुख्य जो तबका था भारत का और यूरोप का, इन्हीं के बीच में आपस में ये लड़ाई थी मॉडर्न हिस्ट्री में, इस तरह से बोलते हैं। तो डिफरेंट अप्रोचेज है, हल्का सा आपको आइडिया होना चाहिए, एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से ज़्यादा महत्वपूर्ण नहीं है। लेकिन मार्क्सिस्ट अप्रोच में आपने ध्यान रखना, बिगिनिंग जो हुई थी मार्क्सिस्ट अप्रोच की, ये दो किताबें आपकी, एक है रजनी पालमी दत्त की इंडिया टुडे और ए आर देसाई की है social background of Indian nationalism.
इसके साथ देखिए FREEDOMFIGHTERS की बुक्स भी हम डिस्कस कर लेते हैं, उसके बाद हम MODERN_INDIAN_HistorySpectrum से जो है चैप्टर वाइज डिस्कस करेंगे। तो देखिए लाला लाजपत राय की जो है फेमस बुक्स है आपकी the Arya Samaj, evolution of Japan, India's will to freedom, young India, England's debt to India बहुत महत्वपूर्ण बुक है इनकी, यानी कि इंग्लैंड का जो कर्जा था भारत के ऊपर उससे रिलेटेड बुक है। Message of the Bhagavad Gita again बहुत महत्वपूर्ण बुक है इनकी। पॉलिटिकल फ्यूचर ऑफ इंडिया ये भी महत्वपूर्ण बुक है इनकी। Problem of the national education in India important किताब है इनकी। और द डिप्रेस्ड क्लासेस ये महत्वपूर्ण बुक है इनकी। Travelogue US, United State of America और अनहैप्पी इंडिया ये भी काफी फेमस इनकी जो है बुक लाला लाजपत राय की। और लाला लाजपत राय को जो है शेर पंजाबी बोला जाता है। तो देखिए मैंने बुक्स और न्यूज़पेपर जो साथ साथ में जो लिखनी है, आपको देखिए नाम का पता होना चाहिए और तो आप एग्जामिनेशन में क्वेश्चन को जो है उस तरह से सॉल्व कर सकते हैं। तो महात्मा गांधी जी की अगर हम बात करें तो यंग इंडिया और नवजीवन जो है इनके, नवजीवन जो है इनके न्यूज़पेपर हैं। इसके साथ साथ हरिजन भी इनका जो है एक न्यूज़पेपर था। और हिंद स्वराज्य या हिंदू स्वराज्य अगर हम बात करें या हिंद स्वराज, हिंदू स्वराज्य होगी, हिंद स्वराज, ये महत्वपूर्ण किताबें हैं महात्मा गांधी जी द्वारा लिखी गई। तो जो हिंद जो स्वराज है, हिंद स्वराज के बारे में आपने ध्यान रखना है। हिंद स्वराज जो बुक है महात्मा गांधी जी की गुजराती लैंग्वेज में उनके द्वारा लिखी गई है। सबसे कम वर्ड्स और सबसे कम समय में लिखी गई जो बुक है इनकी ये हिंद स्वराज है। इसके साथ हिंदू स्वराज है। उसके बाद माई एक्सपेरिमेंट्स विद ट्रूथ, तो माई एक्सपेरिमेंट विद ट्रूथ ये ऑटोबायोग्राफी है महात्मा गांधी जी की। और इसके साथ साथ जो पॉलिटिकल गुरु जिनको मानते थे महात्मा गांधी गोपाल कृष्ण गोखले जी को, इनके ऊपर इन्होंने किताब लिखी हुई है धर्मात्मा गोखले। एक और न्यूज़पेपर था महात्मा गांधी का इंडियन ओपिनियन, इसको भी आप ध्यान में रख लेना। इंडियन ओपिनियन जो है समाचार पत्र था महात्मा गांधी जी का, इसको इनके द्वारा 1903 में शुरू किया गया था। देखिए यंग इंडिया एक बुक भी है जिसको लाला लाजपत राय के द्वारा 1916 में लिखा गया था। और यंग इंडिया ही एक न्यूज़पेपर है जिसको महात्मा गांधी जी ने 1919 में शुरू किया था। नाम सेम है लेकिन थोड़ा सा आपने ध्यान में रखना। अगर बुक के बारे में पूछेंगे तो लाला लाजपत राय आ जाएगा और अगर न्यूज़पेपर के बारे में पूछेंगे तो महात्मा गांधी जी द्वारा उन्नीस सौ उन्नीस में शुरू किया गया था। नवजीवन भी इनके द्वारा उन्नीस सौ उन्नीस में शुरू किया गया था न्यूज़पेपर। और हरिजन का आपने देखना, हरिजन जो न्यूज़पेपर है ये 1933 में महात्मा गांधी जी के द्वारा जो शुरू किया गया था। और महात्मा गांधी जी के द्वारा जो शेड्यूल जो कास्ट थे उनको हरिजन का नाम दिया गया था, यानी कि हरि के जन, यानी कि चिल्ड्रन ऑफ गॉड, यानी कि भगवान के जो बच्चे हैं इनको नाम दिया गया था। और देखिए महात्मा गांधी जी के अगर हम विचारों की अगर बात करते हैं कास्ट सिस्टम के ऊपर, तो महात्मा गांधी बोलते थे कि चतुर्वर्णा सिस्टम कोई गलत नहीं है, ये उसका समर्थन करते थे। लेकिन महात्मा गांधी जी बोलते थे कि सबसे जो गलत चीज़ है वो अनटचेबिलिटी है, जो ये छुआछूत है ये गलत चीज़ है। और हमारे संविधान के आर्टिकल सतारह में अनटचेबिलिटी को अबॉलिश किया गया है, तो अनटचेबिलिटी बिल्कुल सही बात है, एक बहुत ही गलत एक जो है अवधारणा है। तो छुआछूत जैसी चीज़ें हमारे समाज में नहीं होनी चाहिए। और आप जो है सिविल सर्विस की तैयारी कर रहे हैं तो आपको जो है इस तरह की अगर आप समाज में कहीं देखते हैं तो आपको जागरूक जरूर करना चाहिए।
जबकि बी आर अंबेडकर जी बोलते थे कि ये जो कास्ट सिस्टम है ये पूरा का पूरा गलत है, तो वो एनिहिलेशन ऑफ कास्ट की बात, कास्ट सिस्टम की बात करते थे भी ये जो जाति प्रथा है इसको खत्म कर देना चाहिए। तो थोड़े से आइडियोलॉजिकल डिफरेंसेस थे इनके बीच में, लेकिन महात्मा गांधी जी बोलते थे रूट कॉज अनटचेबिलिटी है, अगर अनटचेबिलिटी नहीं होगी तो आ, कोई भी प्रॉब्लम हमारी इस तरह समाज में नहीं होगी। तो ये बिल्कुल सही बात है, अनटचेबिलिटी किसी भी तरह से प्रैक्टिस नहीं होनी चाहिए और हमारा संविधान भी इसको बैन करता है। इसके बाद हम बात करें बाल गंगाधर तिलक जी की, तो मैंने आपको पहले बता दिया केसरी और मराठा इनके न्यूज़पेपर थे। केसरी इनका मराठा लैंग्वेज में था, मराठी लैंग्वेज में, और मराठा इनका इंग्लिश लैंग्वेज में न्यूज़पेपर थे। इसके साथ गीता रस है, बहुत ही महत्वपूर्ण और फेमस बुक है बाल गंगाधर तिलक जी की। उसके बाद अगर बात करें जवाहरलाल नेहरू जी की, architect of foreign policy in India, foreign policy of India इनको बोला जाता है, भारत की विदेश नीति के आर्किटेक्ट ही माने जाते हैं। तो डिस्कवरी ऑफ इंडिया इनकी बुक है, ग्लिम्प्स ऑफ वर्ल्ड हिस्ट्री और मेरी कहानी इनकी ऑटोबायोग्राफी, आत्मकथा। ऑटोबायोग्राफी का मतलब होता है जब भी कोई पर्सन अपनी जो, जो जीवनी है, अपनी आत्मकथा अपने स्वयं लिखे, अपनी जो जीवन की जो कथा है उसको स्वयं लिखते हैं, उसको आत्मकथा बोलते हैं, ऑटोबायोग्राफी बोलते हैं। उसके बाद अगर हम बात करें मौलाना अब्दुल कलाम आजाद की, देखिए मौलाना अब्दुल कलाम आजाद की बहुत ही फेमस बुक है आपकी बेसिक कंसेप्ट ऑफ कुरान, दर्श वफा। अल हिलाल देखिए इनके द्वारा जो है उर्दू लैंग्वेज में एक वीकली न्यूज़पेपर शुरू किया गया था, साप्ताहिक ये न्यूज़पेपर था। 1912 से 1914 तक इनके द्वारा ये न्यूज़पेपर चलाया गया, उर्दू लैंग्वेज न्यूज़पेपर था। अल बला गई ये भी इनका एक न्यूज़पेपर था। इसके साथ इंडिया विंस फ्रीडम और गुबार खातरी इनकी फेमस बुक्स हैं। तो दोनों इनके जो न्यूज़पेपर थे अल हिलाल और अल बलाग, इनको बैन कर दिया गया था ब्रिटिश गवर्नमेंट के द्वारा उन्नीस सौ सोलह में। लाला लाजपत राय की भी मैंने आपको बात कर दी, इनका फेमस जो बुक थी दैट इज अनहैप्पी इंडिया. और देखिए मौलाना अब्दुल कलाम आज़ाद जो है आज़ाद भारत के पहले एजुकेशन मिनिस्टर थे, पहले जो है ये शिक्षा मंत्री थे भारत के। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद की देखिए फेमस बुक है आपकी इंडिया डिवाइडेड। लाला हरदयाल की है hints for self culture. Surendranath Banerjee का न्यूज़पेपर बंगाली और नेशन इन मेकिंग बहुत ही फेमस बुक है इनकी नेशन इन मेकिंग। वीर सावरकर की देखिए the history of the war of Indian independence जो है वीर सावरकर की जो बुक है, और वीर सावरकर के द्वारा ही जो है अठारह सौ की रिवोल्ट को first war of Indian independence बोला गया था। हिंदुत्व हुई हिंदू, ये भी इनकी फेमस बुक है। रविंद्रनाथ टैगोर की अगर हम बात करें तो गीतांजलि, जिसके लिए इनको नोबेल प्राइज मिला था। Home and the world, Gora, hungry stone, Chandalika, Visarjan, Sadhana और चौकरवाली। मदन मोहन मालवीय की अगर बात करें तो मदन मोहन मालवीय की अगर हम बात करें तो इनके बुक्स हैं अभ्युदय, हिंदुस्तान और लीडर, इनकी जो है फेमस जो है बुक्स हैं। इसके साथ साथ आपने ध्यान में रखना मदन मोहन मालवीय जी के द्वारा जो है द लीडर बहुत ही फेमस न्यूज़पेपर है इनका। 1919 में ये न्यूज़पेपर द लीडर इनके द्वारा जो शुरू किया गया था, जिसको इलाहाबाद से इनके द्वारा जो पब्लिश करना जो शुरू कर दिया गया था। और ये इंग्लिश एक न्यूज़पेपर था, द लीडर जो है एक इंग्लिश न्यूज़पेपर था, आपने ध्यान में रखना। और पंडित मदन मोहन मालवीय जी का ये जो है न्यूज़पेपर था। गोपाल कृष्ण गोखले जी की बुक है आपकी नेशन, केशव चंद्र सिंह जी का न्यूज़पेपर इंडियन मिरर और बुक है इनकी बामबोधनी। दीनबंधु मित्रा जी के द्वारा जो है नील दर्पण जो है न्यूज़पेपर शुरू किया गया था।
अरविंदो घोष की अगर बात करें, Karmayogi, Yugantar, Savitri Savitri life divine, essays on Gita, Vande Mataram, basis of yoga, Bhagavad Gita and its messages, the future evolution man, Savitri a legend and symbol and hour of God, ये फ़ेमस बुक्स हैं आपकी अरविंदो घोष की। मोहम्मद इकबाल की बात करें तो तरांगे हिंद और बांगे धारा इनकी फ़ेमस बुक्स है। एनी बेसेंट की अगर बात करें तो कॉमन बिल और न्यू इंडियन के न्यूज़पेपर थे। कॉमन बिल इनका साप्ताहिक था और न्यू इंडियन का जो है डेली न्यूज़पेपर था। तो बहुत ही महत्वपूर्ण और एनी बेसेंट जो फ़र्स्ट इंडियन वुमेन प्रेसिडेंट थी इंडियन नेशनल कांग्रेस की, आयरलैंड को ये बिलोंग करती थी और पहली भारतीय जो प्रेसिडेंट बनी थी इंडियन नेशनल कांग्रेस की, that was Sarojini Naidu. Bhagat Singh की बहुत ही महत्वपूर्ण बुक है why I am an atheist. Subhash Chandra Bose की फ़ेमस बुक है इंडियन स्ट्रगल। सरोजिनी नायडू की फ़ेमस बुक है the golden threshold, in the bazaar of Hyderabad, the birds of time 1912 में लिखी, द ब्रोकन विंग भी 1912 में। परंजापे की है काल। सर सैयद अहमद खान की बात करें तो causes of the Indian mutiny. Jyotiba Phule की बात करें तो गुलामगिरी, तृतीय रत्ना, इशारा एंड ये जो ज्योतिराव फुले की ही बुक्स हैं life of Shivaji and Shet Shet याचा आशूर। तो शेट कर याचा आशूर ये और life of Shivaji important books है ज्योतिराव फुले की। ज्योतिराव फुले की। मोहम्मद अली की बात करें तो कॉमरेड हमदर्द इनकी फ़ेमस बुक्स हैं। जेपी नारायण की बात करें तो to all fighters of freedom why socialism ये इनकी फ़ेमस जो है बुक है। राजा राम रॉय की बात करें तो संवाद, कामोडी, तख्त मोहम्मदीन और मितुल अकबर जो है इनकी फ़ेमस बुक्स हैं। संवाद कामोडी इनका जो है न्यूज़पेपर था। खान अब्दुल ज़फ़र खान अब्दुल ज़फ़र खान की बात करें तो फख्तून इनकी महत्वपूर्ण बुक है। ईश्वर चंद्र विद्यासागर की बात करें तो सोम प्रकाश इनका न्यूज़पेपर था और बोर्नो परिचय introduction to lecture Bengali language सीखने से रिलेटेड महत्वपूर्ण किताब है और बहुविवाह, तो बहुविवाह भी याद रखना ईश्वर चंद्र विद्यासागर की बुक है। देखिए लॉर्ड कर्जन की आपकी फ़ेमस बुक है प्रॉब्लम्स ऑफ़ ईस्ट। तो देखिए लॉर्ड कर्जन जी के टाइम पे आपका पार्टीशन ऑफ़ बंगाल हुआ था। देखिए भारत को आप हमेशा जो है थोड़ा सा रिप्रेजेंटेटिव पर्पज के लिए जो है भारत को इस तरह से आप मैप एक छोटा सा बना लिया कीजिए। ये सिर्फ़ और सिर्फ़ जो है देखिए रिप्रेजेंटेटिव पर्पज के लिए, ताकि आपको थोड़ा सा याद रख लें इस तरह से ये गुजरात कोस्ट है। तो इस तरह से एक हल्का सा मैप आपके माइंड में जो होना चाहिए। ऐसे तो नॉर्थ ईस्ट ऐसे काफी ज्यादा बढ़ा जाएगा इसमें और बीच में यहाँ जैसे बांग्लादेश रहेगा, लेकिन एक रिप्रेजेंटेटिव पर्पज के लिए आपने याद रखने के लिए रखना है भी इस तरफ़ क्या था आपका कोलकाता था और कोलकाता और बंगाल से ही जो है आपकी ब्रिटिशर्स ने जो शुरुआत की थी भारत में। बंगाल उस दौरान क्या था आपका नर्व सेंटर था और काफ़ी मतलब रिच ये प्रोविंस था, यहाँ पर अनाज वगैरह काफ़ी ज़्यादा होता था, कल्टीवेशन काफ़ी ज़्यादा होती थी, तो यहीं से ही ज़्यादातर जो है आपकी जो यूरोपियंस हैं उनका ये टारगेट में रहता था बंगाल। तो लॉर्ड कर्जन जी के द्वारा जो है पार्टीशन ऑफ़ बंगाल किया गया था। तो इसी से आप याद रखते हैं कि प्रॉब्लम ऑफ़ द ईस्ट भी जो है, क्योंकि ईस्ट डायरेक्शन में देखिए चार तरह की हमारी डायरेक्शन होती है, ईस्ट, वेस्ट, नॉर्थ, साउथ। तो ईस्ट ईस्टर्न पार्ट में ये लोकेटेड है आपका, उस दौरान बंगाल और बांग्लादेश एक ही था, तो ईस्ट डायरेक्शन में ये था। तो पार्टीशन ऑफ़ बंगाल इनके द्वारा किया गया था, बंगाल का विभाजन उन्नीस सौ पाँच में इनके द्वारा किया गया था। तो इसी से आप कोरिलेट करके ये रख सकते हैं कि लॉर्ड कर्जन जी के द्वारा लिखी गई आपकी प्रॉब्लम थी ईस्ट। मोतीलाल नेहरू जी की बुक है आपकी इंडिपेंडेंट। इसके बाद लॉर्ड हार्डिंग की बात करें तो माई इंडियन ईयर्स, विभूति सुशन बोनेर की बुक है आपकी पत्र पंचावली। दादा भाई नौरोजी की देखिए रुस्त गुफ्तगू, poverty and British rule in India और वॉइस ऑफ़ इंडिया का जो है न्यूज़पेपर था। और poverty and un British rule in India ये बहुत ही फ़ेमस जो है इनकी बुक है, बार बार एग्ज़ाम में पूछी जाती है। और अन ब्रिटिश वर्ड इनके द्वारा जो पहली बार यूज़ किया गया था। शिशु कुमार घोष की बात करें तो अमृत राज अमृत बाज़ार पत्रिका इनका जो है न्यूज़पेपर था। शहीद अमीर अली की बात करें तो स्पीड ऑफ़ इस्लाम जो है इनका, इनकी जो बुक थी। तर्कनाथ दास फ्री हिंदुस्तान, सचिन संग्याल के देखिए दी रेवोल्यूशनरी और बंदी जीवन, ये बहुत ही महत्वपूर्ण इनकी बुक्स थी, नॉवल थे। दयानंद सरस्वती की बात करें तो सत्यार्थ दर्पण अठारह सौ पचहत्तर में इनके द्वारा जो है किताब लिखी गई थी। ये ओरिजिनली जो हिंदी में इनके द्वारा जो है लिखी गई थी। पटा भाई सीतामरिया मैया की बात करें तो हिस्ट्री ऑफ़ कांग्रेस इनके द्वारा बुक लिखी गई है। वैलेंटाइन चिरोल की बात करें इंडियन अनरेस्ट जो है इनके द्वारा किताब लिखी गई है। चित्तरंजन दास की बात करें तो इंडिया फॉर इंडियंस। और देखिए अगर बात करें बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय जी की तो आनंद मठ, देवी चौधरानी इनके फ़ेमस जो है नॉवेल्स हैं। और दुर्गेश नंदिनी ये जो है बंकिम चंद्र चटर्जी के द्वारा अठारह सौ बासठ से चौसठ के बीच में बा, बांग्ला लैंग्वेज के द्वारा लिखा गया था। भारतेंदु हरिश्चंद्रा की किताब है आपकी भारत दुर्दशा, शिवानंद की डिवाइन लाइफ और नयनतारा सहगल की वॉइस ऑफ़ फ्रीडम। बहुत ही महत्वपूर्ण किताब है ये नयनतारा सहगल जी की वॉइस ऑफ़ फ्रीडम। और देखिए ये तो आपको सारे के सारे याद होने चाहिए क्योंकि बी आर अंबेडकर जी काफी इंपॉर्टेंट जो पर्सनैलिटी हैं। पहले लॉ मिनिस्टर ये रहे इंडिपेंडेंट इंडिया के और ड्राफ्टिंग जो कमेटी थी हमारे संविधान कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली की संविधान सभा की, उसके ये जो है चेयरमैन थे और भारत का संविधान इनके द्वारा ड्राफ्ट किया गया था। आर्किटेक्ट ऑफ़ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन इनको बोला जाता है, भारत के संविधान निर्माता इनको बोला जाता है। तो काफी इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटी, आगामी लेक्चर में हम इनके बारे में डीपली हम डिस्कस करेंगे। मोह मध्य प्रदेश में इनका जन्म हुआ था। तो बी आर अंबेडकर जी के द्वारा देखिए लिखी गई बुक्स आपकी what Congress and Gandhi have done for untouchables, annihilation of caste, Buddha और Karl Marx, the untouchable who are they and why they have become untouchables, Buddha and his Dhamma, the rise and fall of Hindu women, the problem of the rupee, its origin and solution बहुत ही महत्वपूर्ण है और मूल नायक जो है इनका जो है समाचार पत्र था। और देखिए इंग्लिश पोइम है एक सुबह आजादी, इसको फैज अहमद फैज के द्वारा लिखा गया है। राम प्रसाद बिस्मिल की अगर बात करें तो मेरा दंग दे बसंती चोला इनकी ऑटोबायोग्राफी आत्मकथा है। इनके द्वारा देखिए एक पैम्पलेट जो है पब्लिश किया गया था देशवासियों के नाम और इसको डिस्ट्रीब्यूट किया गया था along with his poem Manipur की प्रतिज्ञा। तो मणिपुर की प्रतिज्ञा ये भी राम प्रसाद बिस्मिल जी की पोइम थी। जीवित राम भगवान दास कृपलानी जी के द्वारा माई टाइम्स अपनी आत्मकथा लिखी गई है। चक्रवर्ती राजगोपाल जी की बात करें तो इनके द्वारा जो है तमिल में जो है ट्रांसलेशन की गई थी रामायणा की, जिसको बाद में इन्होंने जो है चक्रवर्ती थिरुमंगम मगन के नाम से जो है पब्लिश किया था। नेक्स्ट है विष्णु शास्त्री चिपलूकर। तो अठारह में इनके द्वारा एक मंथली एक मैगजीन शुरू की गई थी जिसका नाम है निबंधमाला, गार्लैंड ऑफ एसेस, जिसके लिए इनको जाना जाता है। Jinnah's Pakistan formation and challenges of state काफी फ़ेमस बुक है आपकी फारूक अहमद दार जी की। The sole spokesman Jinnah, the Muslim League and demand for Pakistan, Ayesha Jalal की ये जो है किताब है। तो ये तो देखिए ये सारी की सारी हमने जो है बहुत ही महत्वपूर्ण बुक्स जो थी FreedomFighters की डिस्कस कर ली, इनके न्यूज़पेपर भी हमने डिस्कस कर लिए। तो आगामी कोई भी एग्जामिनेशन अगर आप देखें तो वहाँ पर आप यहाँ से क्वेश्चन जो है एक्सपेक्ट कर सकते हैं। So that's the end of our this video friends. बहुत जल्दी मिलेंगे अगले वीडियो में, अगले लेक्चर में। तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद।